Hello students, a very good morning to all of you. भाई स्वागत है आप सभी का Safalta क्लासेस में। तो जैसे कि आप जानते हैं सात बज गए हैं, तो शुरू करते हैं हमारे current affairs के साथ। Okay, give me a second. आवाज़ आ रही हो सब होगी सबको अब? I hope, I hope सभी को आवाज़ आने लगी होगी।
आवाज़ आ रही हो?
ओके, तो गुड मॉर्निंग भाई सभी को। तो फटाफट से शुरू करते हैं अपने मॉर्निंग करंट अफेयर सेशन के साथ। कैसे क्या चलने वाला है सेशन, सारी बातें बताएंगे। ओके ओके चलो आ, कैसे क्या चलने वाला सेशन बताएंगे, पर सबसे पहले मॉर्निंग मोटिवेशन के साथ दिन को स्टार्ट करते हैं। Every morning you have two choices, continue to sleep with your dreams और wake up and chase them. तो भाई हर सुबह हमारे पास दो ऑप्शंस होते हैं, या तो हम सुबह उठ के जो है नींद में ही अपने सपने देखते रहें या फिर उठकर उनको पूरा करने के होड़ में लग जाएं। ओके, तो I hope so सभी इसी मोटिवेशन के साथ उठे होंगे कि हमें अपने सपनों को साकार करना है और इसीलिए हमारे क्लासेस को ज्वाइन इन किया है। ठीक है, तो चलो इसी मॉर्निंग मोटिवेशन का सेशन को स्टार्ट करते हैं और भैया हम साथ हैं आपके सक्सेस तक। ओके, तो इसी मोटो के साथ सेशन को शुरू करते हैं और आपका मॉर्निंग सेवन ए एम का करंट अफेयर्स शो शुरू हो चुका है। भाई ये सारा पूरा शेड्यूल है दिन भर का, देख लेना, ज्वाइन करते रहना, क्योंकि हर एक सेशन आपके लिए होने वाला है मोस्ट रेलेवेंट। ओके, तो और इसके बाद प्रोमो कोड जो ऑफकोर्स आपके लिए रेलेवेंट रहेगा, और ये जो प्रोमो कोड है इससे आपको सारे ही इन सभी कोर्सेज पे डिस्काउंट मिलने वाला है, वो भी टेन परसेंट का, यदि आप ये प्रोमो कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। और उसके बाद बात की जाए तो क्या सेशन कैसे चलने वाला है, यहाँ पर बात करते हैं। ठीक भाई, सभी को सबसे पहले तो देखने, देखते हुए चलना कि क्या कैसे चलने वाला है सेशन। ये आपको एक आइडिया देगा जिससे कि आप सेशन में आगे बने रहें, एक भी चीज़ ना छोड़ें, स्किप ना करें, क्योंकि भाई बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देख लो रिवीजन प्रीवियस डे का, यानी कि प्रीवियस सेशन का, यानी कि सैटरडे के सेशन में जो भी न्यूज़ हम लोगों ने पढ़ी थी उसका एक क्विक रिवीजन होगा, हेडलाइंस उसकी देखेंगे और बाकी चीज़ें उसके बारे में तो हम लोग ऑफकोर्स पढ़ ही चुके हैं, पर एक बार हेडलाइंस ज़रूर देखी जाएंगी। ठीक है, उसके बाद बात की जाए उसके बाद बात की जाए current affairs of the day, यानी कि सैटरडे की शाम की न्यूज़, कल की न्यूज़ और आज सुबह की न्यूज़ जो भी हैं वो सारी की सारी डिस्कस की जाएंगी। फिर कोई भी स्टैटिक जी के पहले ये अलग से सेशन नहीं लाते थे, सेक्शन नहीं रखते थे, पर क्योंकि अगर आप नोट्स बना रहे हो, अगर आप स्क्रीनशॉट्स ले रहे हो तो आपको स्टैटिक और करंट का कंटेंट मिंगल्ड अपना हो जाए, इसलिए स्टैटिक कंटेंट ऑफ कोर्स अलग है। और एमसीक्यूज के रिवीजन क्वेश्चंस हैं, जो न्यूज़ के बीच में एमसीक्यूज हैं वो सिर्फ रिवीजन वाले हैं महज, और वहीं जो ऐसे एमसीक्यूज जो कि नए हैं, जो कि हमारे कंप्लीट नहीं हुए हैं या जो ऐसी न्यूज़ जो अनडिस्कस्ड रह गई हैं उनके बारे में हम नए एमसीक्यू से जो सेशन के आखिरी में होते हैं पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स हैं, आपको पता होना चाहिए कि एक भी पॉइंट आपके लिए मिस करना कितना ही जो है आ, कितना आपके लिए मिस करना नहीं चाहिए आपको। तो चलिए इसी के साथ साथ शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ नवंबर है तारीख, तो भाई सभी को सभी को हर हर महादेव का नाम लेते हुए सेशन को स्टार्ट करते हैं और सभी को देखते हुए चलना है कि सेशन कैसे क्या होने वाला है। तो सबसे पहले तो भाई गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, सबसे पहले गुड मॉर्निंग सभी को। ओके रोहित, कंचन, रुद्र, ओके मेहता जी, अमन, सुधीर, बहुत अच्छे, विजेंद्र, राधे, शीलू। करना क्या है बेटा आप सभी को सेशन को एक बारी लाइक करना है। Prince okay good morning, session को लाइक करना है, शेयर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना है और लाइक तो ऑफकोर्स आपको करते हुए चलना है ज़्यादा से ज़्यादा, और पार्टिसिपेट करना है जो भी क्वेश्चन पूछे जाए। ओके चलो हर हर महादेव, और आगे पहली न्यूज़ पर चलते हैं। तो पहले तो प्रीवियस सेशन का जो भी रिवीजन है वो देखेंगे। तो भैया के नटराजन साहब कौन है आपके, जिन्होंने नहीं पढ़ी है लास्ट सेशन की न्यूज़, ये पार्ट उनके लिए हाईली हेल्पफुल रहता है। ये पार्ट उनके लिए भाई हाईली हेल्पफुल रहेगा क्योंकि एक, एक बारी तुमको अपडेट मिल जाएगी कि क्या है और उसके बाद जाके उसके बारे में डीप देखते चलना। तो कहा जा रहा है कि इंडियन कोस्ट गार्ड के डायरेक्टर जनरल होते हैं, हेड होते हैं, जिनका नाम होता है कृष्णा स्वामी नटराजन, और उन्होंने कमीशन किया है, स्टार्ट किया है इंडियन कोस्ट गार्ड की जो है यहाँ पर शिप जिसका नाम है आईसीजीएस सार्थक। तो बेटा आईसीजीएस सार्थक को स्टार्ट कमीशन करने वाले, आईसीजीएस सार्थक को भाई कमीशन करने वाले जो पर्सन हैं वो आपके of course Indian coast guard ship के जो इंडियन कोस्ट गार्ड शिप सार्थक को कमीशन करेंगे आईसीजी के डायरेक्टर जनरल, जिनका नाम बेटा क्या रहेगा, जिनका नाम रहेगा आपके कृष्ण कृष्णा स्वामी नटराजन या के नटराजन। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कैसे क्या है। फिर नेक्स्ट देखते हुए चलते हैं हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मंडाविया जी ने। अब इन्होंने क्या किया है, तो भाई ये आपके हेल्थ मिनिस्टर हैं जिनका नाम है मनसुख लक्ष्मीबाई मंडाविया जी। और इसके बारे में अगर बात की जाए तो इसको कहाँ से कमीशन किया एक बार ये देख लें। तो भाई इसकी कमीशन की गई है पोरबंदर गुजरात से। कहाँ पे बेटा? पोरबंदर, एक बार ये देख लेना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पोरबंदर गुजरात से इसको कमीशन किया है, स्टार्ट किया है। प्लस अगर बात की जाए तो पहली शिप है इस सीरीज में, फोर्थ, फोर्थ शिप है इस सीरीज की। पांच टोटल ओपीवी थे, पांच वेसल्स थे, जिसमें से चौथी वाली ये रहेगी। और बेसिकली बात की जाए तो गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने इसको बनाया। किसने बनाया बेटा? गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने इसको बनाया है, ये बात भी याद रखनी है। आगे की बात की जाए तो union health minister Mansukh Mandaviya ji ने यहाँ पर एक वैक्सीन की बात की जिसका नाम है न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन निमोनिया के लिए, जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंतर्गत आएगा और आज़ादी के अमृत महोत्सव इनिशिएटिव के यानी कि 50 साल पूरे होने वाले हैं इंडिया के इंडिपेंडेंस के होने के अवसर पर यहाँ पर ये लाया गया है। और मनसुख मंडाविया जी ने कौन सा न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन को यहाँ पर या लॉन्च किया है, ठीक है। आगे की बात की जाए नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन किसके अंतर्गत आता है, मीटी मंत्रालय के अंतर्गत आता है, यानी कि ministry of electronics and IT. इन्होंने ऑर्गेनाइज किया है एआई पे चर्चा, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे चर्चा या एआई डायलॉग की लॉन्चिंग कर दी गई है। AI for data driven governance, और जिसकी थीम क्या रही थी बेटा, जिसकी थीम रही थी AI for date, AI for data driven governance, ये थीम रही थी और बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ये, ठीक है, ये इसकी थीम रही थी। फिर बात की जाए गवर्नमेंट ने एक्सटेंड कर दिया है आरबीआई के गवर्नर भाई शक्तिकांत दास जी का जो टेन्योर है वो खत्म हो गया था और 2018 में आए थे, 2021 को खत्म हुआ था, पर अब क्या हुआ, तीन साल के लिए आगे और बढ़ा दिया गया, यानी कि 2024 तक आरबीआई के गवर्नर के रूप में आपको ये देखने को मिलेंगे। क्लियर है। उसके बाद बात की जाए तो यहाँ पर एक रिपोर्ट आई है five years on global climate tech investment trend since Paris agreement. Basically climate के पे एक रिपोर्ट आई है, ग्लोबल क्लाइमेट पे रिपोर्ट आई है जिसको लंदन पार्टनर्स एंड कंपनी लाए हैं, जिसमें भारत की रैंक नाइन्थ रही है। क्लाइमेट टेक्नोलॉजी इन्वेस्टमेंट में भारत नवे स्थान पर रहा है 2016 से 2021 के बीच में जो भी रहा है, इसमें क्या भारत हमारा नवे स्थान पर रहा है। क्लियर है। इसके बाद बात की जाए टॉप पे क्या रहा, कैसे क्या चीजें नहीं, सेशन में जाके देख लेना, डीप डिस्कशन होता काफी ज्यादा। फिर शफकत मिर्जियोयेव, इनको जो ये ऑलरेडी प्रेसिडेंट है उज्बेकिस्तान के, पर इनको दूसरे फाइव ईयर टर्म के लिए वापस से इलेक्ट कर दिया गया है उज्बेकिस्तान के प्रेसिडेंट, उज्बेकिस्तान के राज राष्ट्रपति के रूप में। और फिर बात की जाए तो भाई केरल, तमिलनाडु, तेलंगाना ने क्या किया, टॉप थ्री स्लॉट्स लिए किसमें, पब्लिक अफेयर सेंटर का कि बेसिकली पब्लिक आपका ये एक गवर्नेंस रिपोर्ट आई थी, एक गवर्नेंस परफॉर्मेंस रिपोर्ट आई थी पब्लिक अफेयर सेंटर द्वारा ये जारी की गई थी, जो बेंगलुरु बेस्ड है ये सेंटर, और इन्होंने जो पब्लिक गवर्नेंस पे ये रिपोर्ट लाई थी इसमें केरल ने लार्ज स्टेट्स में टॉप किया है। फिर बात की जाए तो स्मॉल स्टेट्स में, इसी में स्मॉल स्टेट कैटेगरी में, स्मॉल स्टेट में भाई आपके सिक्किम ने, किसने, सिक्किम ने टॉप किया है। और वहीं अगर बात की जाए तो केंद्र शासित प्रदेशों में किसने टॉप किया है, तो यूनियन टेरिटरी में आपके पुदुचेरी ने टॉप किया है। तो भाई ये सारी पॉइंट्स थे ये सारी मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ से पिछले दिनों की। देखा है तो बहुत अच्छी बात है, रिवाइज हो गया होगा, और नहीं देखा है और नहीं देखा है तो आज देख लो और जाके इसके बारे में क्लास सेशन में पढ़ लेना। शुरुआत करते हैं हमारी पहली न्यूज। अच्छा एक और रह गई है, सुप्रीम कोर्ट ने अपॉइंट किया है तीन मेंबर। जी हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है। अच्छा ये तो रह गई थी, तीन मेंबर की कमेटी थी पेगासस, आपको बताया था पेगासस स्पाईवेयर जो पहले टेररिज्म से लड़ने के लिए लाया गया था, पर अंत तक यानी कि आते आते इन्होंने क्या किया, अभी इन्होंने रिसेंटली एज अ वायरस ये बन गया, यानी कि व्हाट्सएप कॉल के थ्रू तक आपके फ़ोन में घुस सकता है और सारे डेटा को हैक कर सकता है। और ये पेगासस स्पाईवेयर के इन्वेस्टिगेशन के लिए यहाँ पर कमेटी बनी गई है और बात की जा रही है ये Pegasus spyware Israeli company firm Israeli firm NSO group का है। और ये जो कमेटी बनाई गई है सुप्रीम कोर्ट ने जो ये कमेटी बनाई है, इसके हेड कौन है, इसके हेड कौन है, तो इसके हेड आपके रिटायर्ड जज जज जस्टिस आर वी रविंद्रन साहब इसके हेड हैं। जो एक कमेटी बनी है पेगासस स्पाईवेयर पे, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो पहली इंपॉर्टेंट न्यूज पर अब नजर डालते हैं, ठीक है ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं और नजर डालते हैं। ओके, नजर डालते हैं आज की न्यूज़ है। फटाफट से शुरू हो जाओ, फटाफट से देखते हुए चलो, बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट है होने वाला है। सेशन को लाइक शेयर करते चलना। जो स्टूडेंट्स नहीं भी जुड़े हैं, जो स्टूडेंट्स नहीं भी जुड़े हैं वो इन भी जुड़ते चलें। तो भाई भारत में राष्ट्रीय एकता दिवस बड़ा इंपॉर्टेंट डे है, बहुत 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 रेलेवेंट डे है, जिसका नाम है राष्ट्रीय एकता दिवस या नेशनल यूनिटी डे। कब मनाया गया? कल यानी कि इकतीस अक्टूबर को मनाया गया। और क्यों मनाया गया, आ, आओ आगे देखते हैं क्यों मनाया गया, आगे देखते हैं, ठीक है। ओके, तो बेटा यहाँ पर आप झा साहब, आप कभी भी किसी भी एग्जाम में ये नहीं रेलेवेंट ये बता सकते हो कि इतना नंबर फिक्स इस चीज़ का आएगा, इतना नंबर फिक्स इस चीज़ का आएगा। पर करंट अफेयर का सेशन, पहले तो करंट अफेयर का सेशन इतना आता ही नहीं था हर फील्ड में, पर अब करंट अफेयर्स हर जगह इंक्लूड किया जा रहा है। तो आपको पढ़ते हुए चलना है, आपको इससे मतलब नहीं होना चाहिए ये कितना आना चाहिए कितना नहीं, बस आपको क्या करना है, जो भी पढ़ाया जाता है उस पर ध्यान देते चलना है, ठीक है। ओके, अब देखते हैं क्या रहा। तो यहाँ पर क्योंकि अगर आपको ये रहेगा कि ये पार्ट कम आता है ये ज़्यादा, तो आप उस चीज़ में कम ध्यान दोगे और आप कभी नहीं कह सकते कि जो पार्ट कम भी आया है या जो पार्ट ज़्यादा आया है उसमें से क्या क्या आपसे क्वेश्चन उठ के आ जाएगा। तो आपको at the end of the day पढ़ना तो सभी कुछ है ना, तो भाई पढ़ते रहो। अब कहा जा रहा है राष्ट्रीय एकता दिवस या नेशनल यूनिटी डे कब मनाया जाता है? कल यानी कि इकतीस अक्टूबर। बड़ा ही बड़ा ही बड़ा ही रेलिवेंट डे है। आओ इसके बारे में जानते हैं कि क्यों मनाया जाता है, क्या रहती कहानी। तो भाई दो हज़ार चौदह की बात है, दो हज़ार चौदह की बात है जब भारत सरकार ने कहा था कि राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाएगा। जब भारत सरकार ने कहा था कि राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाएगा, कि राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाएगा, ठीक है, तो क्यों मनाया जाएगा? क्योंकि इस दिन राष्ट्रीय एकता दिवस मनाने की बात की गई थी क्योंकि ट्रिब्यूट दिया गया था आयरन मैन ऑफ इंडिया को, जिनका नाम है सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल नाम है इनका, जो आपके आयरन मैन है आ, कहा जाता है, आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हो, भारत के लौह पुरुष के नाम से भी इनको जाना जाता है और ये भारत के पहले होम मिनिस्टर रहे हैं। तो आओ फिर से देख लेते हैं। तो 2014 में भारत सरकार ने डिक्लेयर किया कि हम राष्ट्रीय एकता दिवस नाम से एक दिन मनाएंगे और ये जो दिन रहेगा इस दिन ट्रिब्यूट दिया जाएगा लौह पुरुष, भारत के लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को, जो हमारे भारत के पहले होम मिनिस्टर है। इस बार इनकी वन फोर्टी सिक्स्थ एनिवर्सरी है, इस वर्ष इनकी जो है वन फोर्टी सिक्सवीं वर्षगांठ है इनकी, जिन्होंने भारत के स्ट्रगल में, जो भी आज़ादी के स्ट्रगल रहा है, इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है उसमें। इनका ज, इनका जन्म, भाई वल्लभ भाई पटेल जी का जन्म इक्कीस इकतीस अक्टूबर अठारह सौ पिछहत्तर में हुआ था नंदेद गुजरात में। और बात की जाए तो इनकी मृत्यु कहाँ, इनकी मृत्यु कब हुई थी? पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ पचास में इनकी मृत्यु हुई थी बॉम्बे में। ठीक है, तो इकतीस अक्टूबर अठारह सौ पचहत्तर को नंदेद गुजरात में इनका जन्म हुआ, वही मृत्यु हुई मृत्यु हुई पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ पचास में बॉम्बे में। फिर बात की जाए पहले तीन साल इंडिया के इंडिपेंडेंस के, इन्होंने डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर के रूप में भी कार्यभार संभाला, होम अफेयर्स मिनिस्टर के रूप में भी कार्यभार संभाला, मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन और मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स के रूप में भी इन्होंने कार्यभार संभाला। पर जो इंपॉर्टेंट है, पहले होम मिनिस्टर रहे हैं ये भारत के, जो इंपॉर्टेंट है वो है कि पहले होम मिनिस्टर रहे हैं ये भारत के। विमेन यानी कि बरदौली की जो महिलाएं, महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल जी के नाम के आगे सरदार टाइटल लगाया था, जिसका मतलब होता है कि ये जो है एक प्रमुख या एक नेता के रूप में इनको कहा गया है, जिनका यानी कि सरदार का टाइटल इनको बरदौली की महिलाओं ने दिया। किसका टाइटल? सरदार। और इसके बाद बात की जाए तो यहाँ पर, यहाँ पर इनको इंडिया के सिविल सर्वेंट्स के लिए, इंडिया के सिविल सेवकों के लिए, उन्हें भारत के सिविल सेवकों के लिए संरक्षण संत भी कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने modern all India services system को भी इंट्रोड्यूस किया था। और इसके अलावा बात की जाए तो of course statue of unity कहाँ होता है? स्टैचू ऑफ यूनिटी कहाँ होता है? केवड़िया में है, नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में है, गुजरात के। और इस, इसको भी इन्हीं के, इन्हीं के यानी कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के सम्मान में ये जो है इन्हीं का स्टैचू ही है, of course statue of unity इन्हीं का, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का स्टैचू ही है। सारे पॉइंट याद है, सारे पॉइंट समझ में आए, सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से मंत्रालय इनके पास रहे हैं, क्या पॉइंट्स रेलेवेंट है, सरदार का टाइटल इन्हें कहाँ मिला, लॉ पुरुष के नाम से भी जाना जाता है, और इंडियन सिविल सर्वेंट्स के लिए इनको एक तरीके से संरक्षण संत भी कहा गया, क्योंकि या इन्होंने ऑल All India services system, modern all India services system का एस्टैब्लिशमेंट इन्होंने ही किया था। और स्टैचू ऑफ यूनिटी कहाँ पाई जाती है बेटा? गुजरात में पाया जाता है स्टैचू ऑफ यूनिटी, और इन्हीं का यानी कि भाई वल्लभ भाई पटेल जी का ही ये स्टैचू है और इसको केवड़िया गुजरात में देखते हो। क्लियर है सभी को? कोई कंफ्यूजन तो नहीं? कोई कंफ्यूजन तो नहीं? कोई कंफ्यूजन हो तो पूछते हुए चलना। तो भाई गुजरात में हुआ था इनका जन्म और गुजरात में ही है यहाँ पर, केवड़िया गुजरात में ही यहाँ पर, आ, ओके, केवड़िया गुजरात में ही यहाँ पर ये स्टैचू ऑफ यूनिटी है, ठीक है। तो भाई आओ गुजरात के बारे में, क्योंकि इतनी बात की जा रही है तो स्टैटिक में आज गुजरात देख लेते हैं। इस न्यूज़ की तरफ से स्टैटिक में गुजरात देख लेते हैं। अपने में खुद ही एक स्टैटिक क्वेश्चन है कि कब मनाया जाता है, वन फोर्टी सिक्स एनिवर्सरी रही, ये भी देखते हुए चलना, ठीक है। अब गुजरात की बात की जाए तो भाई कैपिटल क्या रहता है? गांधीनगर रहता है। कैपिटल क्या रहता है? गांधीनगर। भाई किसका निर्वाचन क्षेत्र है ये, ठीक है। और सबसे बड़ी सिटी यहाँ की आपकी अहमदाबाद रहती, ठीक है, अहमदाबाद। तैतीस डिस्ट्रिक्ट है, कितने डिस्ट्रिक्ट पाए जाते हैं यहाँ पे? तैतीस डिस्ट्रिक्ट पाए जाते हैं। सीएम कौन है भाई? सीएम को तो अलग से बताना हो पड़ेगा, भूपेंद्र पटेल। भूपेंद्र पटेल नाम है यहाँ के सीएम का। क्या नाम है बेटा? भूपेंद्र पटेल नाम है। और अगर बात की जाए गवर्नर की तो ये राज्यपाल होते हैं आचार्य देवव्रत। क्या नाम है बेटा? आचार्य देवव्रत इनका नाम है। क्या नाम है? आचार्य देवव्रत नाम है इनका। और राज्यसभा की सीट्स कितनी है? राज्यसभा की यहाँ पर, राज्यसभा की यहाँ पर कितनी सीट्स हैं? ग्यारह सीटें हैं। और लोकसभा की यहाँ पर छब्बीस सीट्स हैं। और हाई कोर्ट भैया गुजरात हाई कोर्ट है यहाँ का, ठीक है, ऑफकोर्स गुजरात हाई कोर्ट रहेगा। और फिर उसके बाद बात की जाए, बात की जाए यहाँ पर स्टेट एनिमल की तो एशियाटिक, एशियाटिक यहाँ पर होता है लायन, ठीक है। तो स्टेट एनिमल की बात की जाए बेटा तो यहाँ पर एशियाटिक लायन जो होता है स्टेट एनिमल होता है। और ग्रेटर फ्लैमिंगो स्टेट बर्ड होती बेटा, स्टेट बर्ड होती है ग्रेटर फ्लैमिंगो। क्या होती है बेटा? ग्रेटर फ्लैमिंगो होती है। और फिर बात की जाए स्टेट फ्लावर मैरीगोल्ड होता है। स्टेट का फूल जो होता है यहाँ पर क्या होता है बेटा? मैरीगोल्ड। क्या होता है? मैरीगोल्ड होता है। और स्टेट फ्रूट मैंगो और स्टेट ट्री जो होता है, स्टेट ट्री यहाँ का होता है बैनियन ट्री। क्या होता है बेटा? बैनियन ट्री यहाँ का स्टेट ट्री होता है। ये सारे ओके। गिर नेशनल पार्क, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। नेशनल पार्क की बात की जाए तो ऑफ कोर्स गिर नेशनल पार्क आपका, गिर नेशनल पार्क यहीं पे यानी कि आपको गुजरात में ही देखने को मिलता है। फिर इसके अलावा और कोई नेशनल पार्क की बात की जाए तो आपका रन ऑफ कच्छ की बात की जाए वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। और उसके अलावा कौन कौन से आपको मरीन नेशनल पार्क हो गया और इसके अलावा वंसड़ नेशनल पार्क हो गया, तो ये कुछ नेशनल पार्क की लिस्ट हो गई जो यहाँ पे आपको देखने को मिलती। क्लियर है? ओके, तो आप पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहले क्वेश्चन की ओर, international day of non violence भाई कब मनाया जाता है? फटाफट से बताते चलो, सभी को क्लियर है भाई। स्टैटिक पॉइंट अगर ले सकते हो तो स्क्रीनशॉट ले लो, या जिस भी प्रकार से तुम पढ़ाई करते हो स्टैटिक पॉइंट्स अलग से लाने का रीजन यही है कि मिंगल्ड अप कोई इन्फॉर्मेशन ना हो। तो भैया international day of non violence कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, फटाफट से फटाफट से बताना है तुमको।
ओके भाई शैलेश ने सबसे पहले सबसे सही जवाब दिया है। शैलेश ने सबसे पहले सबसे, हाँ जी लड्डू वितरण स्कीम बिल्कुल कहना। ओके अमित शाह जी का निर्वाचन क्षेत्र गांधीनगर है। तो भैया विनय, ओके अवनीश बहुत अच्छे, शैलेश, ओके कान्हा, सभी का सही जवाब आते हुए, दीपक बहुत अच्छे, बिंदु। आंसर है सेकेंड ऑफ अक्टूबर। भैया किसके, किनके जन्मदिन के उपलक्ष्य में ये मनाया जाता है? महात्मा गांधी के जन्मदिन। कभी भी पूछा जाए मनाया ही इसलिए जाता है क्योंकि भाई गांधी जयंती होती है इस दिन, गांधी जयंती होती है ना, और इन्हीं के एनिवर्सरी के उपलक्ष्य में, क्योंकि भैया ये अहिंसा का को प्रमोट करते थे और इन्हीं को जो है नॉन अहिंसा यानी कि यानी कि नॉन वायलेंस के प्रमोटर थे, और इसीलिए इसीलिए यहाँ पर इनको जो है यहाँ पर इनकी बर्थ एनिवर्सरी पर ये दिन मनाया जाता है। बिल्कुल याद रखना इस पॉइंट को, ठीक है। फिर आगे बात की जाए अंत्योदय दिवस, भाई ये क्या है? अंत्योदय दिवस क्या चीज़ है और किनके बर्थ एनिवर्सरी पे मनाया जाता है? अंत्योदय दिवस क्यों मनाया जाता है, किनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है इस दिन? तो भाई इस दिन बर्थ एनिवर्सरी होती है पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की। और कब मनाया जाता है? याद रखना 25 सितंबर को ये दिन मनाया जाता है। कब? 25 सितंबर को ये दिन मनाया जाता है। और किनकी भाई? पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की। कौन हमारे पॉलिटिशियन थे? पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी, जिनकी जो है बर्थ एनिवर्सरी पर ये दिन मनाया जाता है। क्लियर है? इसके अलावा भाई एक और बता दो, सद्भावना दिवस मनाया जाता है क्या? सद्भावना दिवस मनाया जाता है क्या? और ये जो सद्भावना दिवस है, ये सद्भावना दिवस है, ये किनकी हैप्पी बर्थडे होती है, किनका जन्म दिवस होता है? तो भैया याद रख लेना 20 अगस्त का दिन होता है, 20 अगस्त का दिन होता है और इस 20 अगस्त के दिन मनाया जाता है सद्भावना दिवस, ठीक है। 20 अगस्त के दिन मनाया जाता है सद्भावना दिवस। और ये जो होता है सद्भावना दिवस किनका जन्म दिवस होता है, कोई बताए? बिल्कुल बिल्कुल रजाक, बिल्कुल रजाक भाई सबसे सही जवाब दिया आपने, राजीव गांधी जी का हैप्पी बर्थडे होता है सद्भावना दिवस को। सभी के क्लियर है भाई, सभी के क्लियर है। और बिल्कुल सही आंसर देते हुए, बिल्कुल सही आंसर देते हुए कान्हा, रजाक, प्रियंका, रोहित, शगुन, ओके भाई सभी लोग, झा साहब बहुत अच्छे, दीपक भाई सभी लोग, सुधीर, ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेट करना है, ज्यादा ज्यादा, और ये तुम्हारे लिए हाईली बेनिफिशियल रहने वाला है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगली न्यूज है, यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि कोई मिशन आया है जिसका नाम है मिशन समुद्रयान। अब ये क्या चीज है, मिशन समुद्रयान ये क्या चीज है? तो यहाँ आपके union minister of state independent charge for science and technology, minister of state independent charge for earth sciences, minister of state prime minister office personnel, public grievance, pension, atomic energy और स्पेस, डॉक्टर जितेंद्र सिंह। अब ये जब देखते हो minister of state independent charge का मतलब क्या होता है, यानी कि हर मिनिस्टर, हर मिनिस्टर एक यू, या एक आपका यूनियन मिनिस्टर की पोस्ट होती है, एक मिनिस्टर ऑफ स्टेट की पोस्ट होती है, पर जब मिनिस्टर ऑफ स्टेट के आगे इंडिपेंडेंट चार्ज लग जाए तो यानी कि ये हाईएस्ट है अपनी पोस्ट में, इनके ऊपर कोई यूनियन मिनिस्टर भी नहीं है फील्ड में। तो अगर बात की जाए जितेंद्र सिंह साहब की, तो केंद्रीय राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार विज्ञान और प्रौद्योगिकी, राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार पृथ्वी विज्ञान, प्रधानमंत्री कार्यालय, कार्मिक, जन शिकायत, पेंशन, परमाणु ऊर्जा और अंतरिक्ष राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी ने भाई चेन्नई में, कहाँ पर बेटा? चेन्नई में, कहाँ? चेन्नई में भारत का पहला मानव युक्त मानव युक्त महासागर मिशन समुद्रयान को शुरू किया। क्या नाम है भाई मिशन का? समुद्रयान। पहला मैन ओशियन मिशन है जिसका नाम है मिशन समुद्रयान, भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा बात की जाए ये जो यूनिक ओशियन मिशन है इसके साथ भारत ने कौन कौन से देशों को ज्वाइन कर लिया, यानी कि यूएसए ऑलरेडी ऐसे मिशन यूएसए, रशिया, जापान, फ्रांस और चीन में चल रहे थे। अंडर वाटर व्हीकल्स यानी कि सी के नीचे के, यानी कि समुद्र के नीचे के अंदर के जो व्हीकल्स हैं, ये सब एक्टिविटीज हैं, अंडर सी एक्टिविटीज हैं, ये सब टेकअप करी जाती है इसके अंतर्गत। और यहाँ पर यूएसए, रूस, जापान, फ्रांस, चाइना ऑलरेडी ऐसे मिशन चला रहा था और भारत ने भी इन लिस्ट को ज्वाइन कर लिया, ठीक है। भारत ने भी इस लिस्ट को ज्वाइन कर लिया। वेलकम कार्तिक, वेलकम, ठीक है। भारत ने भी इस लिस्ट को ज्वाइन कर लिया है। और यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, जो इसकी डिजाइन है, कहा जा रहा है मानव युक्त पनडुब्बी मत्स्य six thousand, preliminary design of the man submersible नाम है जिनका नाम है मत्स्य छह हजार, इसको भी कंप्लीट कर लिया गया है। और ये एक तरीके का व्हीकल है, सबमर्सिबल व्हीकल है जिसका नाम है मत्स्य छः सिक्स थाउजेंड, इसको भी शुरू कर दिया गया है। और भाई ये भी यहाँ पर किन ऑर्गेनाइजेशंस ने इसको बनाया है, ये इसरो, आईआईटी, आईआईटी मद्रास और डीआरडीओ की मदद से ये बना है, ठीक है, ये इन सब की मदद से बना है। क्लियर है, क्लियर है। अब आगे की बात की जाए तो ये सी ट्रायल 500 मीटर रेटेड है। कहा गया है मानव युक्त पनडुब्बी के 500 मीटर रेटेड उथले जल संस्करण में समुद्री परीक्षण 2022 के अंतिम, यानी कि कब हो जाएगा ये परीक्षण, ये कहा जा रहा है भाई 2022 के अंतिम क्वार्टर में ये एक्सपेक्टेड है कि ये काम कर दिया जाएगा। और मत्स्य 6000 की बात की जाए, इसको भी ट्रायल्स के लिए रेडी कर दिया जाएगा 2024 के सेकेंड ट्रायल के बाद। तो भाई ये सारे इंपॉर्टेंट जितने भी पॉइंट्स पढ़ा रहे हैं इसमें से एक भी पॉइंट नॉन रेलिवेंट नहीं है, सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है, क्लियर है। तो भाई ये सारी आपकी बातें हो गई इसके बारे में, ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो गए। जितेंद्र सिंह जी के बारे में सारे पॉइंट्स हम लोगों ने पढ़ लिया। अब बढ़ते हैं अपने रिवीजन पॉइंट पे। तो भैया चीफ हाइड्रोग्राफर, भारत सरकार के लिए चीफ हाइड्रोग्राफर कौन बना? अब हाइड्रोग्राफर्स कौन होते हैं? जो यही जो सी के अंदर के सर्वे वगैरह करते हैं वही हाइड्रोग्राफर्स कहलाते हैं। और भाई चीफ हाइड्रोग्राफर के रूप में हाल ही में किन की नियुक्ति हुई थी? विनय बंदवार, अधीर अरोड़ा, पंकज कुमार या गुरबीर पाल सिंह। फटाफट से बताते चलना, लेटेस्ट में इनकी नियुक्ति हुई थी।
हाइड्रोग्राफर के रूप में। क्या नाम होना चाहिए, क्या नाम होना चाहिए, ये क्या थे आपके हाइड्रोग्राफर थे, चीफ हाइड्रोग्राफर। और हाइड्रोग्राफर करते क्या है, तो भाई ये यही करते हैं कि ये यहाँ पर सी के अंडर के मिशंस के, समुद्र के अंदर के मिशंस के को टेकअप करते हैं। और इनका नाम रहेगा बिल्कुल सही शैलेश, अवनीश, विनय झा साहब, बहुत अच्छे आंसर रहेगा अधीर अरोड़ा। क्या आंसर रहेगा बेटा? अधीर अरोड़ा, बिल्कुल सही आंसर रहेगा। विनय बंधवार जी को रिप्लेस करके भाई अधीर अरोड़ा जी का नाम आया है। पंकज कुमार कौन है, गुरबीर पाल सिंह कौन है भाई, पंकज कुमार कौन है जिनका ऑप्शन में दिया गया है नाम, पंकज कुमार जी कौन है? तो ये आपके क्या बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल हैं। तो भाई ये आपके क्या हैं, आपके बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के, यानी कि सीमा सुरक्षा बल के, बीएसएफ के ये आपके डायरेक्टर जनरल के रूप में लेटेस्ट अपॉइंटमेंट है। और गुरबीर पाल सिंह भाई एनसीसी के, यानी कि नेशनल कैडेट कॉर्प्स के, एनसीसी के नए डायरेक्टर जनरल बने हैं जिनका नाम है गुरबीर पाल सिंह। तो ये सारे अपॉइंटमेंट बिल्कुल सही भाई, बिल्कुल सही सभी लोग। तो ये सारे अपॉइंटमेंट मोस्ट रेलेवेंट होते हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, डिफेंस से रिलेटेड अपॉइंटमेंट है। और इनका हाइड्रोग्राफर जो है भारत सरकार के लिए, इनका नाम अधीर अरोड़ा साहब है, याद रखना। ओके ठीक है, आगे बढ़ा जाए तो भाई Kalinga institute of social sciences KISS कहा जा रहा है, कलिंगा इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल कहा जा रहा है सोशल साइंसेज भुवनेश्वर में पाया जाता है। इनका एक इनिशिएटिव आया है, इसके अंतर्गत इन्होंने क्या करा है, दुनिया का पहला world first ever FIFA football for school programme शुरू किया है एट KISS। तो कहा जा रहा है Kalinga institute of social sciences Bhubaneswar ने पहले कभी यानी कि एक फर्स्ट पहल ली है Kalinga institute of social sciences में दुनिया का पहला फीफा फुटबॉल फॉर स्कूल कार्यक्रम शुरू किया गया। दुनिया में कहीं पे भी ये कार्यक्रम नहीं शुरू किया गया था और अब पहली बार पहली बार FIFA football for school programme ये कहाँ पर देखने को मिलेगा तुमको, यही Kalinga institute of social sciences में देखने को मिलेगा जो भुवनेश्वर में स्थित है। आगे की बात की जाए तो भाई नवीन पटनायक साहब जो यहाँ पर सीएम है उड़ीसा के, ये वर्चुअली इन्होंने लॉन्च किया इस प्रोग्राम को। और फुटबॉल फॉर स्कूल्स ये एक एम्बिशियस प्रोग्राम है, ये प्रोग्राम है जिसका नाम रहेगा फुटबॉल फॉर स्कूल्स और वर्ल्ड वाइड प्रोग्राम है जो फीफा द्वारा रन किया जाएगा। किसके द्वारा चलेगा? फीफा द्वारा चलाया जाएगा। और कहा जा रहा है कि जो स्कूल एजुकेशन के डेवलपमेंट में और 700 मिलियन स्टूडेंट्स के लिए इसको लाया जाएगा, यानी कि स्कूल एजुकेशन के डेवलपमेंट और 700 मिलियन स्टूडेंट्स को एम्पावर करने के लिए इस प्रोग्राम को फीफा द्वारा रन करा जा रहा है, इसको स्कूल्स में लाया जाएगा। और ये फीफा और Kalinga institute of social sciences का क्या है, फीफा और कलिंबा Kalinga institute of social sciences की ये एक पार्टनरशिप है। ओके, और इसके अंतर्गत कैपेसिटी बिल्डिंग वर्कशॉप भी लगाई जाएंगी ट्रेन द ट्रेनर नाम की। और इसके अंतर्गत क्या कहा जाएगा, कब 25 अक्टूबर को ये लगा था और यहाँ पर 100 फिजिकल एजुकेशन टीचर्स को ट्रेन करने की बात की गई थी उड़ीसा से, और 100 फुटबॉल प्लेयर जो थे Kalinga institute of social sciences और KIIT में इसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया था।
ये सारे पॉइंट्स रेलेवेंट है। और बात की जाए कलिंगा इंस्टीट्यूट, इन्होंने क्या है ये प्रोग्राम स्पेशल लॉन्च किया है। क्लियर है सभी के? क्लियर है? कोई कंफ्यूजन तो नहीं, कोई कंफ्यूजन तो नहीं। आगे बढ़ते हैं भाई। स्टैटिक पे दो चीजें डिस्कस करनी है, एक तो उड़ीसा के बारे में डिस्कस किया जाएगा, एक उड़ीसा के बारे में डिस्कस किया जाएगा और एक फीफा के बारे में डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो भाई आ जाओ, पहले फटाफट से उड़ीसा के बारे में डिस्कस करते हैं। पहले फटाफट से उड़ीसा के बारे में डिस्कस करते हैं। बेटा न्यूज़ कंटेंट ज़्यादा है, बने रहना, न्यूज़ कंटेंट थोड़ा सा ज़्यादा है, बने रहना, क्योंकि भाई मंडे का दिन है। ओके, तो भाई यहाँ पर उड़ीसा डे पहले कब मनाया जाता है, उड़ीसा का फॉर्मेशन कब हुआ था, या जिसको कहते हो उड़ीसा डे कब मनाया जाता है? ये आपका 1 अप्रैल 1936 को इसका फॉर्मेशन होता है। 1 अप्रैल 1936 में इसका फॉर्मेशन हुआ था। फिर बात की जाए कैपिटल, तो यहाँ की राजधानी होती है भुवनेश्वर। क्या होती है बेटा राजधानी? भुवनेश्वर होती है। CM of course Naveen Patnaik. CM कौन है बेटा? नवीन पटनायक साहब हैं, नवीन पटनायक साहब हैं। और गवर्नर नाम याद रख लो गणेशी लाल जी हैं। कौन है गवर्नर? गणेशी लाल जी हैं। फिर उसके बाद बात की जाए तो यहाँ पर स्टेट एनिमल, स्टेट एनिमल कौन सा होता है? संबर, ठीक है, स्टेट एनिमल होता है यहाँ पर। स्टेट एनिमल क्या होता है? संबर नाम का होता है आपका यहाँ state animal. State bird Indian roller, state bird होती है बेटा इंडियन रोलर। कौन होती है? इंडियन रोलर होती है। और महानदी महासीर फिश होती है, यहाँ की फिश कौन सी होती है बेटा? महानदी, महानदी महासीर यहाँ की फिश होती है, महानदी महासीर यहाँ की फिश होती है। भाई फ्लावर कौन सा होता है? स्टेट फ्लावर कौन सा होता है? ट्री नालिखाना फ्लावर होता है यहाँ पर अशोका, ठीक है, स्टेट फ्लावर होता है यहाँ पर अशोका। और बात की जाए ट्री की तो सेक्रेड फिग, सेक्रेड फिग यहाँ का ट्री होता है। क्या होता है बेटा? सेक्रेड फिग यहाँ का ट्री होता है। तो ये सारे पॉइंट आपके इससे रिलेटेड हो गए, यानी कि उड़ीसा से रिलेटेड हो गए। और फिर बात की जाए फीफा के बारे में, तो भैया फीफा का किससे रिलेटेड होता है? फुटबॉल से रिलेटेड बॉडी होती है, जिसको जो है, जिसकी स्थापना हुई थी 1904 में। कब हुई थी बेटा स्थापना? सन 1904 की स्थापना है। हेडक्वार्टर आपका होता है इसका कहाँ पर हेडक्वार्टर होता है? ज्यूरिख स्विट्जरलैंड, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड इसका हेडक्वार्टर होता है। और यहाँ, यहाँ इनका नाम भी लिया जाए तो गियानी इन्फेंटिनो ये अध्यक्ष होते हैं। जो कहाँ, ये इनका क्या नाम है बेटा? गियानी इन्फेंटिनो, गियानी इन्फेंटिनो यहाँ के आपके अध्यक्ष होते हैं। गियानी इन्फेंटिनो यहाँ पर अध्यक्ष होते हैं। और ये बेसिकली बात की जाए तो ये आपके स्विस इटालियन हैं यहाँ पर और प्रेसिडेंट है करंट फीफा के। ये सारे कर, आपके स्टैटिक पॉइंट्स रिलेटेड हो गए इस न्यूज से। क्लियर है? क्लियर है। आगे बात की जाए तो seventy second inter services football championship रही थी और कौन सी जगह पर रही थी याद रखना, इसमें इंडियन एयरफोर्स ने जीत हासिल की थी। किसने बेटा? इंडियन एयरफोर्स ने इसमें जीत हासिल की थी। और ये कहाँ पर रही थी चैंपियनशिप? इसकी जो चैंपियनशिप रही थी ये कहाँ पे रही थी? ये आपकी रही थी कोची में। कहाँ रही थी बेटा?
कोची में रही थी। कहाँ पर? कोची में रही थी। ओके, कोची में रही थी। भुवनेश्वर में तो आपका men's junior hockey world cup, men junior hockey world cup होने वाला है, हॉकी वर्ल्ड कप 2021 वाला होने वाला है। और भुवनेश्वर, भुवनेश्वर प्लस राउरकेला में आपको क्या देखने को मिलेगा? भुवनेश्वर प्लस राउरकेला में आपको देखने को मिलेगा हॉकी वर्ल्ड कप। कौन सा main event? Men's hockey world cup, men's hockey world cup होगा यहाँ पर 2023 वाला, ये बात भी याद रखना। और सेवेंटी सेकेंड इंटर सर्विसेज जो रहेगा वो क्या रहेगा यहाँ पर? कान्हा ओके, NDA ओके, बहुत अच्छे सभी के। कोची में बेटा ये रहने वाला इवेंट, कहाँ? कोची में रहने वाला है। क्लियर। आगे की बात की जाए तो इन फीफा में भारत की रैंक है, federation international de football association ranking आई थी फीफा की, और इसमें फीफा में भारत की रैंक क्या रही थी फटाफट से बताते हुए चलना है। भारत की रैंक क्या रही थी और बताते हुए चलना है। इसके बाद फुटबॉल इवेंट रहे थे, एक बेटा तुम्हारा डूरंड कप रहा था, एक डूरंड कप रहा था जो आपका कलकत्ता में हुआ था, और जिसमें किसने जीत हासिल की थी? गोवा एफसी ने जीत हासिल की थी। किसने बेटा? गोवा एफसी ने जीत हासिल की थी। और फटाफट से बताते चलो क्या आंसर रहना चाहिए। तो बेटा 106 रैंक रही थी, कोई भी पूछे तो थर्ड ऑप्शन। और बेल्जियम ने टॉप किया था। किसने टॉप किया था? बेल्जियम ने। इसके अलावा साफ चैंपियनशिप भी रही थी, एक यहाँ पर साफ S A F F championship भी रही थी, football federation, South Asian football federation, जिसमें इंडिया ने जीत हासिल की थी नेपाल को हरा के। तो ये कुछ फुटबॉल से रिलेटेड एडिशनल न्यूज है, ये बात भी याद रखना। एक सौ छठी रैंक रही थी और टॉप बेल्जियम ने किया था। नेक्स्ट न्यूज भाई, नमा national mission for clean Ganga M N M C G, ये सेलिब्रेट कर रहे हैं गंगा उत्सव। भाई कब से? आज से शुरू हो गया ये उत्सव, ठीक है। गंगा उत्सव हर साल यहाँ पर मनाया जाता था, इस इनकी एनिवर्सरी के रूप में हर साल गंगा उत्सव मनाया जाता था चार नवंबर को, नेशनल रिवर, ठीक है। जब गंगा को नेशनल रिवर यहाँ पर डिक्लेयर किया गया था, इसकी याद में, इस एनिवर्सरी में चार नवंबर को मनाया जाता था। क्या मनाया जाता है आपका? गंगा उत्सव। और इस साल के जो गंगा उत्सव के फंक्शंस हैं वो ऑर्गेनाइज किए जा चुके हैं, यानी कि एक से तीन नवंबर तक ये फंक्शन चलेंगे। तो राष्ट्रीय गंगा नदी की घोषणा की वर्षगांठ के उपलक्ष्य में हर साल राष्ट्रीय गंगा मिशन गंगा उत्सव मनाया जाता है। इस वर्ष का गंगा उत्सव एक से तीन नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक रहेगा, जो उत्सव शुरू हो चुका है आज से तीन नवंबर तक ये उत्सव जाएगा, जो आपको देखने को मिलेगा। गंगा उत्सव दो हज़ार इक्कीस द रिवर फेस्टिवल, इसको सेलिब्रेट किया जाएगा ना सिर्फ गंगा जी के लिए बल्कि all the rivers across the country के लिए ये सेलिब्रेट किया जाएगा। इसके अंतर्गत एक्टिविटीज होंगी जिसमें डेढ़ सौ डिस्ट्रिक्ट और एक सौ, डेढ़ सौ डिस्ट्रिक्ट एक सौ बारह गंगा बेल्ट में जो आते हैं और रिमेनिंग दूसरे रिवर्स के अंतर्गत जो आते हैं ऐसे डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर एड ऑन होंगे। और ये जो सेलिब्रेशंस होंगे ये सेवेंटी फिफ्थ पचहत्तरवा यानी कि आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत इसके सेलिब्रेशंस को लिया जाएगा। और अगर बात की जाए, thank you very much Avesh, अगर बात की जाए तो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा, इस ज़्यादा से ज़्यादा स्टेक होल्डर्स का इंगेजमेंट रहे, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टेक होल्डर यहाँ पर पार्टिसिपेट करें। और बात की जाए जन भागीदारी हो, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएँ और ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेट करें गंगा रेजुविनेशन के अंतर्गत। फिर बात की जाए यहाँ पर एम या और क्या रहेगा, the aim will be to take Ganga Utsav 2021 कई और दूसरे, दूसरे जगहों तक, यहाँ पर दूसरे बेसिस तक इस उत्सव को ले जाना है। और नदी एक यहाँ पर सेलिब्रेशन हुआ था नदी उत्सव नाम का, देखो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, एक नदी उत्सव नाम का यहाँ पर सेलिब्रेशन हुआ था, रिवर फेस्टिवल, जो मोदी जी ने यहाँ पर हाईलाइट किया था। कब? वर्ल्ड रिवर डे पर, दो छब्बीस सितंबर 2021 को वर्ल्ड रिवर डे पर नदी उत्सव के बारे में बात की जा रही है और इसके प्रमोशन पे भी इसके अंतर्गत बात की जाएगी। और इस साल का जो इवेंट है वो किनके लीडरशिप के अंतर्गत आएगा? इस साल का इवेंट जो है वो जल शक्ति मंत्रालय श्री गजेंद्र सिंह शेखावत जी के अंतर्गत आएगा। और यही हमारा स्टैटिक पॉइंट रहने वाला था कि भैया जल शक्ति मिनिस्टर कौन है, तो जल शक्ति मिनिस्टर हैं आपके गजेंद्र सिंह शेखावत। नाम याद रखना, गजेंद्र सिंह शेखावत नाम है इनका और राजस्थान से निर्वाचित हैं। भाई एक बात बता दो, समझ में आया? ऐसा तो नहीं कि बहुत जल्दी जो है फ्लो में बोल गए, कोई दिक्कत तो नहीं? तो भाई कोई आई होप कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, पूरा का पूरा सब समझ में आया होगा। अब इसी के साथ साथ आगे बढ़ते हैं। तो भैया यहाँ पर कहा जा रहा है, यहाँ पर कहा जा रहा है ऑफिशियल मैस्कॉट कौन रहेंगे नमामि गंगे प्रोग्राम के लिए? फटाफट से बताते चलना, नमामि गंगे प्रोग्राम के लिए ऑफिशियल मैस्कॉट इनमें से कौन रहेंगे? साबू, पिंकी, बिल्लू या चाचा चौधरी? बताते चलना। कॉमिक कैरेक्टर है, कॉमिक कैरेक्टर है क्या ना? बिल्कुल रजाक, विनय, रोहित, रोशनी। ओके भाई सभी का सही जवाब है चाचा चौधरी। पहले भी थे ऑफिशियल मैस्कॉट और दोबारा से इनका अपॉइंटमेंट हुआ है NDA. ओके रोहित बहुत सही, आ, कंचन बहुत अच्छे। तो यहाँ पर विदुषी, ओके तो ये भी इंपॉर्टेंट बनता है। अब मोदी जी कहाँ गए हैं? ये रोम पहुँच चुके हैं और रोम में होने क्या वाला है सिक्सटीन्थ जी ट्वेंटी समिट। और आपको पता है जी ट्वेंटी की मेजबानी इस बार ऑफकोर्स इटली कर रहा था और सिक्सटीन्थ जी ट्वेंटी समिट यानी कि ये 30 और 31 अक्टूबर को यहाँ पर हुआ था और इसी के उपलक्ष्य में मोदी जी रोम पहुँचे। किसके इन्विटेशन पे? इटालियन प्राइम मिनिस्टर है मारियो द्राघी। अब ये क्यों ऐसे क्वेश्चन हम अलग से बताते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि यहाँ पर इटालियन प्राइम मिनिस्टर ने इनवाइट किया था मोदी जी को सिक्सटीन्थ जी ट्वेंटी समिट के लिए और इनका नाम क्या है, तो इसीलिए ऐसे क्वेश्चंस लाए जाते हैं। ओके, और कहा कह सकते हैं, ये कहा जाता है ओके, तो यहाँ पर कहा गया है कि नरेंद्र मोदी जी रोम पहुँच चुके हैं सिक्सटीन्थ जी ट्वेंटी समिट के लिए और यहाँ पर जी ट्वेंटी मीट ये कहा, और इसी के अंतर्गत जी ट्वेंटी मीट जब हो जाएगी उसके बाद मोदी जी कहाँ जाएँगे?
ग्लासगो यूनाइटेड यूनाइटेड किंगडम। और क्या होने वाला है, तो आज और कल नवंबर 1 और नवंबर 2 को कॉप 26 के मीटिंग होने वाली है यहाँ पर, जहाँ पर ये पार्टिसिपेट करेंगे यूके के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन जी के इनविटेशन पर। और जो पहला सेशन होगा जी ट्वेंटी समिट का, उसमें ग्लोबल इकोनॉमी और ग्लोबल हेल्थ की बात की जाएगी और कोविड नाइन्टीन से लड़ने की अलग अलग अप्रोचेस के बारे में बात की जाएगी। और रोम ने यहाँ पर जो थीम रही थी इसकी क्या रही थी, रोम में जो जी ट्वेंटी समिट रहेगा, पीपल प्लैनेट प्रॉस्पेरिटी, ये यहाँ की थीम रही थी। क्या थीम रही थी बेटा? पीपल प्लैनेट और प्रॉस्पेरिटी यहाँ की थीम रही थी। इसके अलावा बात की जाए तो ऑफ कोर्स सभी के क्लियर होगा, तो बस यहाँ पर यहाँ मोदी जी सिक्सटीन्थ, कौन थे बेटा, सिक्सटीन्थ समिट रही थी जहाँ पे इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, जहाँ पे ये गए हैं मोदी जी, ठीक है। अब भाई पहले तो बात करी जाए इटली के बारे में, इटली के बारे में फटाफट से बताते चलो कैसे क्या रहेगा, कैपिटल क्या रहेगी, न्यूज़ कंटेंट थोड़ा सा ज़्यादा है, जुड़े रहना, ठीक है। तो भाई इटली की बात की जाए, कैपिटल होती है रोम, कैपिटल होती है रोम और करेंसी क्या होती है, यूरो, करेंसी होती भाई यूरो। और अगर बात की जाए तो प्राइम मिनिस्टर मारियो द्राघी, कौन है प्राइम मिनिस्टर? मारियो द्राघी, अभी जिनका नाम हमने पढ़ा। और प्रेसिडेंट कौन है यहाँ के, तो प्रेसिडेंट का नाम भी पढ़ लेना, यहाँ के हैं सर्जियो मैटरेला। कौन है बेटा? सर्जियो, सर्जियो मैटरेला यहाँ के प्रेसिडेंट है, सर्जियो मैटरेला यहाँ के प्रेसिडेंट है। क्लियर है? तो भाई ये इटली के बारे में सारी बातें हो गई। क्या एक बात बता सकते हो, क्या ये बता सकते हो कि जी ट्वेंटी समिट की मेजबानी भारत कब करेगा और जी ट्वेंटी शेर्पा कौन है? ये सारे पॉइंट भी इंपॉर्टेंट बनते हैं। जी ट्वेंटी शेर्पा कौन है और जी ट्वेंटी की बेटा सुधीर यूरो होती है करेंसी, ठीक है, और जी ट्वेंटी की मेजबानी भारत कब करेगा? तो पहले तो बात की जाए मोदी जी अटेंड करने वाले कर चुके हैं एटीन्थ एशियन इंडिया समिट जो कि 28 अक्टूबर को हुई थी ब्रुनाई में। और ये जो 2022 है ये एशियन इंडिया के कौन से रिलेशंस की बात कर रहा है, एशियन इंडिया के कौन से रिलेशंस की यहाँ पर बात की जा रही है, ये बताते हुए चलना है, ठीक है, ये बताते हुए चलना है कि एशियन इंडिया की कौन सी कौन सी वाली यहाँ पर आ, कौन से वाले आ, कौन सा साल चल रहा है। तो बेटा 30 साल पूरे हो गए, याद रखना 30 इयर्स कंप्लीट हो गए, 30 साल पूरे हो गए इंडिया एशियन रिलेशन के। यही क्वेश्चंस आते हैं उठ के जो हम न्यूज़ पढ़ते टाइम इग्नोर कर लेते हैं और बाद में हमारे लिए मोस्ट रेलेवेंट बनते हैं, ठीक है। 18वीं एशियन इंडिया एशियन समिट रही थी, याद रखना, जिसमें मोदी जी ने पार्टिसिपेट किया था। बेटा जी ट्वेंटी शेर्पा, बहुत अच्छे विनय, ओके रजाक, बहुत अच्छे। जी ट्वेंटी शेर्पा कौन है तुम्हारे? जी ट्वेंटी शेर्पा के रूप में जिन्हें हमारे भारत से अपॉइंट किया गया वो है पीयूष गोयल, पीयूष गोयल। और भारत जी ट्वेंटी की मेजबानी किस साल करेगा? भारत होस्ट करेगा सन 2023 में जी ट्वेंटी को।
ये भी बात याद रखना, ये भी बात याद रखना। जी हाँ, एशियन हेडक्वार्टर जकार्ता है। और ईस्ट एशिया समिट भी 27 अक्टूबर को मोदी जी ने अटेंड की थी। और जो ये कौन से नंबर की ईस्ट एशिया समिट है, कौन से नंबर की ईस्ट एशिया समिट है, ये तुमको बताते चलना है। तो सिक्सटीन बेटा दो समिट रही थी, ये बात याद रखना, एक एशियान समिट रही थी और एक ईस्ट एशिया समिट रही थी, सोलहवीं, कौन सी, सोलहवीं, ये बात याद रखना। बाकी जी ट्वेंटी के बारे में हमने सारे पॉइंट बता दिए। आगे बात की जाए तो भैया तमिलनाडु डे डिक्लेयर कर दिया गया है। और ये डिक्लेयर क्या चेंज हुआ है, चेंज हुआ है भाई, शनिवार को ये कुछ काम हुआ था, क्या काम हुआ था, कैसे क्या रहा था, आओ देखते हुए चलते। तो हुआ क्या, यहाँ पर पुरानी ए आई ए आई ए डी एम के यानी कि ये सरकार थी पुरानी वाली, ठीक है, और इन्हीं के डिसीजन को चेंज करके जो डी एम के पार्टी है तमिलनाडु में इस टाइम, किन की किन की पार्टी है, एम के स्टालिन साहब की पार्टी है। और इन्होंने शनिवार को अनाउंस कर दिया है कि जो ये तमिलनाडु फॉर्मेशन डे है ये अब 18 जुलाई को मनाया जाएगा और ये 1 नवंबर को नहीं मनाया जाएगा। यानी कि पहले, यानी कि पहले कहा गया था, पहले तमिलनाडु का जो फॉर्मेशन डे है वो 1 जुलाई को मनाया, 1 नवंबर को मनाया जाता था, पर यहाँ पर स्टालिन साहब की सरकार ने कहा है कि ये अब 1 नवंबर को नहीं बल्कि 18 जुलाई को ये दिवस मनाने की बात कही है। और क्या कहा गया है, 2019 में पलानी स्वामी, के पलाना स्वामी आपके चीफ मिनिस्टर रहते थे तमिलनाडु के, उन्होंने अनाउंस किया था कि 1 नवंबर को तमिलनाडु डे मनाया जाएगा। पर 1 नवंबर 1956 को एक तरीके से लिंग्विस्टिक रीऑर्गेनाइजेशन हुआ था, यानी कि भाषाई पुनर्गठन हुआ था इस इस स्टेट का, तमिलनाडु का, जिसकी वजह से जिसकी वजह से आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरला इससे अलग कर दिए गए थे उस समय जो मद्रास स्टेट हुआ करता था उससे। पर कहा क्या गया, कई सेशंस होल्ड हुए और कई स्कॉलर्स ने, तमिल स्कॉलर्स ने कहा कि नवंबर 1 सिर्फ बॉर्डर स्ट्रगल को बता रहा है तमिलनाडु की, इसलिए 1 नवंबर फॉर्मेशन दिवस नहीं होना चाहिए। और इसी के साथ जुलाई 18 को जब तमिलनाडु को अपना प्रेजेंट नेम मिला फॉर असेंबली लेजिस्लेशन के थ्रू, इसी के चलते यहाँ पर, इसी के चलते यहाँ पर जुलाई 18 को इसका फॉर्मेशन डे मनाया गया। समझ में आ रही बातें, समझ में आ रही? तो अब तमिलनाडु का फॉर्मेशन डे 1 नवंबर नहीं बल्कि कब मनाया जाएगा, जुलाई 18 को मनाया जाएगा। तो भाई तमिलनाडु के बारे में फटाफट से डिस्कस करते हैं, तमिलनाडु के बारे में फटाफट से चीजें डिस्कस करते हैं। बेटा अगर लास्ट के आज हो सकता है करंट एमसीक्यूज ना हो पाए क्योंकि आज न्यूज कंटेंट थोड़ा सा ज्यादा है, क्योंकि 3 दिन की न्यूज रहती है। तो भाई तमिलनाडु की बात की जाए तो कैपिटल होती है चेन्नई, लार्जेस्ट सिटी, और कैपिटल भी होती है चेन्नई। और बात की जाए, बात की जाए यहाँ पर तो यहाँ के सीएम कौन है, यहाँ के सीएम कौन है, एम के स्टालिन, डीएमके पार्टी के एम के स्टालिन यहाँ के सीएम है। और भाई governor R N Ravi, governor कौन है, आर एन रवि यहाँ के गवर्नर हैं। और बात की जाए स्टेट स्टेट मैमल, स्टेट ट्री की। भरतनाट्यम डांस होता है नीलगिरी तहर, स्टेट एनिमल होता है। स्टेट एनिमल क्या होता है बेटा? नीलगिरी तहर। भरतनाट्यम यहाँ का डांस होता है, ठीक है, और नीलगिरी तहर यहाँ का स्टेट एनिमल होता है। एमरल्ड ड्रोव, क्या नाम है बेटा? एमरल्ड डव, एमरल्ड डव नाम होता है यहाँ की जो स्टेट बर्ड होती है। और स्टेट फ्लावर लिली होता है, ठीक है। स्टेट फ्लावर बेटा कौन होता है? ग्लोरोसा, ग्लोरोइसा लिली होता है स्टेट फ्लावर। और ट्री होता है पाम ट्री। कौन सा ट्री होता है बेटा? Palm tree. और तुमसे पूछे स्टेट का आ, कौन सा स्पोर्ट्स होता है, तो वो भी स्पोर्ट्स भी कौन सा होता है तुम्हारा? कबड्डी स्टेट स्पोर्ट्स होता है, ठीक है। अब चलो फटाफट से आगे बढ़ते हैं। तो कारूपुर कालामकरी पेंटिंग और काला कुरुची वुड क्रेविंग्स, इनको कहाँ का जीआई टैग मिला है? तो बेटा याद रखो इनको यहीं का यानी कि तमिलनाडु का जीआई टैग मिला है। इसके अलावा बेटा कन्याकुमारी क्लोव, कन्याकुमारी क्लोव, कन्याकुमारी क्लोव यानी कि लौंग, ये जो है क्या है, इसका भी जीआई टैग किसको मिला है? इसका भी जीआई टैग इनको यानी कि तमिलनाडु को दे दिया गया है। सिरारा खोंग चिली, क्या है? सिरारा खोंग, सिरारा खोंग चिली और तमेंगलोंग, क्या नाम है बेटा? Tamenglong orange, Tamenglong orange GI tag मिला है मणिपुर का। राजस्थान का सोजाट मेहंदी, सोजाट मेहंदी इनको राजस्थान का जीआई टैग मिला है। और असम का जीआई टैग मिला है किसको? जूडीमा राइस वाइन को, जूडीमा राइस वाइन को। और ये सारे इंपॉर्टेंट बनते हैं, ये सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं भाई। तमिलनाडु, विनय, अनुराग बहुत अच्छे सभी को, रोहित बहुत अच्छे। इसके बाद एडीबी ने डेढ़ सौ मिलियन या एक हजार पंचानवे करोड़ का लोन भी किन्हीं किस स्टेट को दिया था? ये भी तमिलनाडु को ही दिया गया था। एडीबी ने डेढ़ सौ मिलियन या एक हजार पंचानवे करोड़ का लोन अर्बन पुअर के लिए तमिलनाडु स्टेट को ही दिया था। आगे की बात की जाए तो कर्नाटक ने टॉप किया है स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स 2020 में 70 पॉइंट्स के साथ। इन्होंने यानी कि इन्होंने कर्नाटका ने कई इनिशिएटिव लिए थे एनर्जी एफिशिएंसी को इम्प्रूव करने के लिए, इसलिए अब कर्नाटका टॉप में रह रहा है स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स 2020 के लिए। इसके अलावा बात की जाए राजस्थान सेकंड स्थान पर रहा कर्नाटका के बाद, और हरियाणा थर्ड प्लेस पे रहा। और स्टेट एफिशिएंसी इंडेक्स 2020 इसको रिलीज करता है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, पूछा जाता है, और alliance for an energy efficient economy AEE, तो ये दोनों बॉडी है जो इसको रिलीज करती है। और ये किसके अंतर्गत आती है बेटा? पावर मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है जो ये रिलीज करती है। और S E I twenty twenty thirty six states इसके अंतर्गत और यूनियन टेरिटरीज लिए जाते हैं। और बेसिकली यहाँ पर एनर्जी के क्षेत्र में जो भी कॉन्ट्रीब्यूट करती है, जो भी कंट्रीब्यूट करा जाता है वो यहाँ पर लाता है। बेटा थोड़ा जल्दी इसलिए क्योंकि जिससे न्यूज़ कंटेंट आपका है पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाए, न्यूज़ थोड़ी ज़्यादा है तो भाई फिर से देख लो, फिर से देख लो, कोई बात नहीं, समझ आना चाहिए, जो लेफ्ट ओवर हो जाएगा वो कल टेकअप कर लेंगे। तो भाई कर्नाटका ने टॉप किया है स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स 2020 क्लियर है? और क्या बात कही जा रही है एनर्जी एफिशिएंसी के लिए, एनर्जी एफिशिएंसी के लिए कोई बात नहीं, जो रह जाए कल पढ़ेंगे, समझ में आना चाहिए, ठीक है। एनर्जी एफिशिएंसी को इम्प्रूव करने के लिए जो सरकार इनिशिएटिव लेती है उसको यहाँ पर लाया जाता है। उसके अलावा यहाँ पर सेकंड पे राजस्थान, थर्ड पे हरियाणा रहा और इसको ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी और alliance for energy efficient economy ये दोनों रिलीज करती हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत आती हैं। समझ में आया? समझ में आया? कोई अब तो नहीं ऐसा है कि बहुत स्पीडी जा रहा है, तो भाई इसके बारे में स्टैटिक बाद में देख लेंगे, पहले ये देख लेते हैं। पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स आया था, परफॉर्मेंस गवर्नेंस अभी बताया था। इसमें लार्ज स्टेट्स कैटेगरी में भाई किसने टॉप किया है? केरल ने टॉप किया था। किसने? केरल ने टॉप किया था। और आगे की बात की जाए तो नीति आयोग का थर्ड एडिशन आया था sustainable development goal India index 2020-21, जिसमें भी टॉप किसने किया था? इसमें भी टॉप आपके केरल ने ही किया था बेटा, ये बात भी याद रखना। समझ में आ रहा है? बहुत जल्दी तो नहीं हो रहा है। लास्ट न्यूज है यहाँ पर डीआरडीओ और इंडियन एयरफोर्स ने ज्वाइंटली एक डेवलप किया था लॉन्ग रेंज बॉम्ब सक्सेसफुली, यानी कि रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन और भारतीय वायुसेना की टीम ने संयुक्त रूप से एक हवाई मंच से स्वदेश में विकसित लंबी दूरी के बम का सफल परीक्षण किया है। किसने? डीआरडीओ और इंडियन एयरफोर्स ने लॉन्ग रेंज बॉम्ब का एक परीक्षण किया है। और ये जो लॉन्ग रेंज बॉम्ब है ये Indian air force fighter aircraft, यहाँ पर कहा गया है कि ये इन्हीं के द्वारा एक्यूरेसी के साथ स्पेसिफाइड लिमिट्स में रिलीज की गई हैं। और ये जो बॉम्ब है ये जो है इसकी परफॉर्मेंस मॉनिटर की जाएगी नंबर ऑफ रेंज सेंसर्स के द्वारा और इन सब सिस्टम्स के द्वारा मॉनिटर की जाएगी। कहाँ से इसकी टेस्टिंग हुई है? ये उड़ीसा से काम किया गया है। और ये जो बॉम्ब है उसको डिजाइन और डेवलप किया गया है रिसर्च सेंटर इमारत डीआरडीओ की लेबोरेटरी है, जो हैदराबाद में डीआरडीओ की लेबोरेटरीज के साथ मिलकर इसको लॉन्च किया गया है। क्लियर है? ओके, अब यहाँ पर कौन सा अभी हाल ही में टेस्ट फायर किया था? सरफेस टू सरफेस मिसाइल हाल ही में उड़ीसा से टेस्ट फायर हुआ था बेटा। ये आपका अग्नि फाइव रहा था। क्या रहा था बेटा? ये अग्नि फाइव रहा था। और इसके अलावा आकाश प्राइम नाम का एक नया मिसाइल भी यहाँ पर इन्होंने लॉन्च किया था, जो इसका नाम रहा था आकाश प्राइम। ठीक है, क्लियर है? तो बेटा ये सारी आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज रही थी। ठीक है, इंडियन एयरफोर्स का स्टैटिक रह गया है, इंडियन एयरफोर्स के बारे में स्टैटिक रह गया और कर्नाटका का स्टैटिक रह गया। ठीक है, कोई बात नहीं, जो स्टैटिक मिस हो गया है वो अभी सिक्स मंथ की current affairs की क्लास होगी ना, उसमें हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। दस बजे सिक्स मंथ की मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs की क्लास होगी, उसमें कंप्लीट कर लेंगे। जो लास्ट के न्यू एमसीक्यूज होते हैं वो भी हम लोग देख लेंगे, ठीक है, नेक्स्ट सेशन में। तो भाई आई होप सेशन कैसा लगा बताते हुए चलना। आई होप दैट न्यूज़ कंटेंट बेटा ज़्यादा था इसलिए न्यू पैटर्न वाले एमसीक्यूज रह गए, लेकिन कोई बात नहीं, कल उसको टेकअप कर लेंगे। आई होप सभी को सेशन पसंद आएगा और पसंद आए हो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, सब्सक्राइब नहीं किया Safalta क्लासेस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और Safalta ऐप को डाउनलोड कर लेना, जैसे आप, आपको हमारी सारी पीडीएफ मिल जाएंगी। पढ़ा क्या क्या सेशन में? Most important current affairs, previous day की हेडलाइंस और एमसीक्यूज रिवीजन पैटर्न में पढ़ा है। न्यू पैटर्न वाले एमसीक्यूज नेक्स्ट सेशन में टेकअप करेंगे। ओके, इसी के साथ साथ thank you very very much students, have a very very nice day. Har Har Mahadev.